नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी के बारे में। जो क्वेश्चंस मैं लेकर आया हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और One Liner क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और ये जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाते हैं। फोर्टी प्लस क्वेश्चंस हैं, तो हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन आता है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है? तो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ज्ञानपीठ जो पुरस्कार है वो साहित्य क्षेत्र में दिया जाने वाला एक महत्वपूर्ण पुरस्कार है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार किससे संबंधित है? जो अर्जुन पुरस्कार है वो संबंधित है खेलकूद से, ठीक है। अर्जुन पुरस्कार जो है वो खेलकूद से संबंधित है। किस क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा विज्ञान क्षेत्र में। ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ग्रैमी जो पुरस्कार है वो संगीत क्षेत्र में दिया जाने वाला एक पुरस्कार है, ठीक है। नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये दिया जाता है कृषि क्षेत्र में। राष्ट्रीय एकता पर बनी सर्वोत्तम फीचर फिल्म को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो किया गया है नरगिस दत्त पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस देश द्वारा प्रदान किया जाता है? तो रेमन जो मैग्सेसे पुरस्कार है वो फिलीपींस द्वारा दिया जाता है, ठीक है। पुलित्जर पुरस्कार जो है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पुलित्जर जो पुरस्कार है वो पत्रकारिता क्षेत्र में दिया जाता है सर्वोत्तम कार्य पर। कलिंग पुरस्कार किस, किस क्षेत्र में दिया जाता है? जो कलिंग पुरस्कार है वो दिया जाता है विज्ञान को लोकप्रिय बनाने के लिए, ठीक है। कलिंग पुरस्कार दिया जाता है विज्ञान को लोकप्रिय बनाने के लिए, ठीक है। किन उपलब्धियों के लिए ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं? तो वो प्रदान किए जाते हैं पर्यावरण प्रतिरक्षा के क्षेत्र में, ठीक है। धन्वंतरी पुरस्कार जो है वो किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो धन्वंतरी पुरस्कार चिकित्सा क्षेत्र में प्रदान किया जाने वाला एक पुरस्कार है, ठीक है। सरस्वती सम्मान, सरस्वती सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो सरस्वती जो सम्मान, उम, पुरस्कार है वो साहित्य क्षेत्र में दिया जाने वाला एक महत्वपूर्ण पुरस्कार है, ठीक है। नोबेल पुरस्कार की स्थापना किस देश ने की थी? तो नोबेल पुरस्कार की जो स्थापना है वो स्वीडन द्वारा की गई थी। नोबेल पुरस्कार किसकी स्मृति में दिए जाते हैं? तो नोबेल पुरस्कार जो सर्वोच्च सम्मान पुरस्कार है वो दिया जाता है अल्फ्रेड नोबेल के स्मृति में, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार कब से प्रदान किया जा रहा है? तो ये प्रदान किया जा रहा है 1965 से, 1965 से ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया जा रहा है, ठीक है। खेल प्रशिक्षकों के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार किस वर्ष स्थापित किया गया है? तो वो स्थापित किया गया था उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में, ठीक है। 1985 में खेल प्रशिक्षकों के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार शुरू किया गया था, ठीक है। नोबेल पुरस्कार कब आरंभ होता है? तो नोबेल पुरस्कार जो है वो प्रारंभ होता है 1901 ईस्वी में, ठीक है। 1901 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार का आरंभ किया जाता है अल्फ्रेड नोबेल के स्मृति में। भारत रत्न और अन्य राष्ट्रीय सम्मान का आरंभ कब हुआ था? तो यह सम्मान जो है ये आरंभ हुए थे उन्नीस सौ चौपन ईस्वी में, ठीक है। 1954 में ये आरंभ हुए थे। सी वी रमन को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार मिला था? तो वो मिला था 1930 ईस्वी में, ठीक है। 1930 में सी वी रमन को नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया गया था।
मैन बुकर पुरस्कार के लिए किन देशों को लेखकों पर विचार किया जाता है? तो वो विचार किया जाता है राष्ट्रमंडल और आइसलैंड जो से अंग्रेजों के लेखक थे उन पर विचार किए जाते हैं। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किसने स्थापित किया था? तो वो स्थापित किया गया था स्वीडन और सेंट्रल बैंक द्वारा, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? तो वो थी आशा पूर्णा देवी, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो सर्वप्रथम प्राप्त करने वाली महिला थी आशा पूर्णा देवी। फिर बात करते हैं के के बिरला फाउंडेशन द्वारा उन्नीस सौ बानवे में साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए किस सम्मान की स्थापना की गई थी? तो वो सम्मान जो था वो था सरस्वती सम्मान, ठीक है। इसकी स्थापना की गई थी सरस्वती सम्मान की। फिर बात करते हैं व्यास सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है? जो व्यास पुरस्कार दिया जाता है वो साहित्य क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है। साहित्य क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने पर व्यास सम्मान दिया जाता है। तानसेन सम्मान किस राज्य सरकार ने शुरू किया था? तो मध्य प्रदेश द्वारा तानसेन सम्मान की शुरुआत की गई थी। दादा साहब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किसे मिला था? तो ये मिला था श्रीमती देविका रानी को, ठीक है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो है वो सर्वप्रथम श्रीमती देविका रानी को प्राप्त हुआ था। मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम जो भारतीय थे वो आचार्य विनोबा भावे थी, ठीक है, आचार्य विनोबा भावे। रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य के क्षेत्र में किस वर्ष नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो वो हुआ था 1913 ईस्वी में, ठीक है। 1913 ईस्वी में रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। फिर बात करते हैं सीवी रमन को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया था? जो सीवी रमन है उनको दिया गया था 1930 ईस्वी में, ठीक है। 1913 में रविंद्रनाथ टैगोर को दिया गया साहित्य क्षेत्र में और सीवी रमन को दिया गया था 1930 ईस्वी में, ठीक है। फिर बात करते हैं प्रो अमर्त्य सेन को किस वर्ष अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो अर्थशास्त्र जो क्षेत्र है उसमें नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में, ठीक है। 1998 में प्रो अमर्त्य सेन को दिया गया था अर्थशास्त्र क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो वो प्राप्त हुआ था भौतिकी क्षेत्र में, ठीक है। भौतिकी क्षेत्र में सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किस वर्ष से प्रदान किए जा रहे हैं? अर्थशास्त्र जो क्षेत्र है उसमें नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, तो वो कब से शुरू हुआ है? तो वो हुआ है 1969 में, ठीक है। उन्नीस सौ उनसत्तर से प्रारंभ हुआ था अर्थशास्त्र क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। फिर बात करते हैं एशियाई नोबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है। एशियाई नोबेल पुरस्कार किसे जाना जाता है? तो वो जाना जाता है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को, ठीक है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार ही एशियाई नोबेल पुरस्कार है, ठीक है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्रदान किया जाता है किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो देखिए सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा, भारत सरकार द्वारा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्रदान किया जाता है, ठीक है। फिर बात करते हैं ऑस्कर पुरस्कार की, तो ऑस्कर जो अवार्ड है वो प्रदान किया जाता है National Academy of Motion Pictures Art and Sciences द्वारा, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम हिंदी लेखक कौन था? ज्ञानपीठ जो पुरस्कार है वो प्राप्त करने वाला प्रथम हिंदी लेखक था सुमित्रा नंदन पंत, ठीक है। सुमित्रा नंदन जो पंत थे वो लेखक थे ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम हिंदी लेखक।
सरस्वती सम्मान के प्रथम प्राप्तकर्ता कौन थे? तो सरस्वती जो सम्मान है वो प्राप्तकर्ता थे हरिवंश राय बच्चन। ठीक है, हरिवंश राय बच्चन जो हैं उन्हें सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया था। फिर बात करते हैं भारत रत्न से विभूषित प्रथम विभूति कौन थी? वो थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। ठीक है, डॉक्टर एस राधाकृष्णन को भारत रत्न मिला था। मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार से सर्वप्रथम किसे सम्मानित किया गया है? तो वो किया गया है लाल बहादुर शास्त्री को। ठीक है, भारत रत्न से विभूषित प्रथम विदेशी कौन थे? तो वो थे खान अब्दुल गफ्फार खान। ठीक है, जिन्हें सीमांत गांधी कहा जाता है। तो दोस्तों ये थे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। सम्मान दिए जाते हैं, जो पुरस्कार दिए जाते हैं, उनसे संबंधित जो भी क्वेश्चंस थे वन लाइनर के बारे में, तो मैंने आपको प्रश्न उत्तर संबंधित इससे बताए हैं। तो ऐसे ही वीडियोज़ के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।